प्रयागराज सिविल लाइन्स धितनगर निगम कार्याले परिसर में अपनी मांगो को लेकर सफाई मजदूर यूनियन से जुड़े काफी संख्या में सफाई कर्मियों ने धरना प्रदर्शन करते हुए विरोध दर्ज किया इन लोगों ने अपनी मांगो को लेकर मेर अभिलाशा गुपता नंदी को ग्यापन सौपा। सफाई मजदूर यूनियन के अध्यक्ष प्रदीप ने बताया कि अगर हमारी मांगे नहीं मानी जाती है तो इसके लिए सभी सफाई कर्मी हर्ताल करने को बाध्य होंगे जिसकी पूरी जिम्मेदारी निगम प्रशासंती होगी। इन में से मात चार करमचारियों को रखा गया, बाहरी लोगों को रख लिया गया है। कि बातों को नहीं सुना जा रहा है। आज हम लोग पुना जो हगा मेर साब के पास आएं अपनी बात कहने के लिए कि नहीं करमचारियों को रखा जाए। इसमें हमें लगता आएगा कि इसमें भ्रश्टाचार का मामला है जिसकार जो है यह सुनवाई नहीं हो पा रही है। सुनवाई नहीं होगे तो मजबूरन बस जो हैगा हमें जो हैगा जिला अधिकारीयों कमिश्णर तक तो जाना पड़ेगा इनकी सिकाइद करना पड़ेगा कि यह लोग इस तरी के स्कार्व पंदरा दिन से और सोसिंग करमचारियों को काम पर बैठाल दिया गया है और उन 140 आदमी ही रखे जाएंगे जिसमें की 65 आदमी महजूदा इस्तिती पे थे नगर स्वास अधिकारी ने जो है उनको रखने का आदेश किया और तूड़ा वाले ने अपने आदमी प्राइबेट आदमी को रख दिया आज हम लोग नगनिगम मानी पहां पाउर जी को अपना ग्यापन दिया और अपनी समयस्या बताएं मैडम ने हम लोगों को अस्वासन दिया है कि इसी मेला वाली लेडिस जिन को रखा जाएगा सम्मार को आप लोग आईए आपकी समयस्या हल होगी जगनलाल